साल 2011 का बक्त था उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री मायावती थी और उत्तर प्रदेश के नोड़ा से सटे जेबर में भट्टा परसौल गाउं में किसानों का बड़ा धरना चल रहा था जमीन अधिग्रहन के खिलाब किसान बैठे थे और परसासन की तरब से उन पे गोलिय चलाई गई और उस वक्त उस भट्टा परसौल में ततकालीन कॉंग्रेस के सांसद राहुल गांधी आये और इस अंदोलन की मेजवानी की और उसके बाद 2014 के लोगसबा चुना हुए और जिसमें कहा जा रहा था उसके ठीक पहले 2009 के लोगसबा चुना हुए थे जहां से कॉंग्रेस अकेले अपने बूते परदेस में एक कीस लोगसबा की सीटे जीती हम आपको इसलिए कहानी सुना रहें कि न्यूज 24 उसी भटा परसॉल गाउं में मौझूद है वक्त अब 2024 का लोगसबा चुना आने वाला है वो साल दूसरा था ये साल दूसरा है और ये जानने के लिए कि 2024 के लोगसबा चुना चुना हु मुद्दे वही हैं जिस राहूल गांधी की वैसे भटा परसॉल देश के मानचित्र पर आया उस भटा परसॉल की राजिती की सिती क्या है आम लोग क्या सोच रहे हैं क्या 2024 में किसकी सरकार बनेगी इंडिया बनाम इंडिये पर कौन भारी पड़ेगा इनी सब चीजों को जानने के लिए हम यहां के गाउं में मौजूद लोगों के पासा हैं और जानने के लिए कि 2024 के लोग सवाचुनाव में कौन किस पर भारी पड़ेगा पहला सवाल आफी से है कि भटा परसॉल में राहूल गान दिया थे और तब देश के मानचित्र पर लोगों ने जाना कि जाना कि भटा परसॉल कोई गाउं है अब वो साल दूसरा था ये साल दूसरा है अब 2024 के लोग सवाचुनाव साल कि पंचवर्श यूजना दूसरी है पंचवर्श यूजना भी दूसरी है तीसदेशाव तो क्या होगा इस बार करेंगे तो राजने टीकादिम जैसे मैं य मेरी जिंदगी कैसे कैसे बहानों में कट गई मैं ऐसा था नहीं मेरा मेरा चान में शुरू हुआ छबी जुलाई से 96 और बहुत सरकारे देखी हैं बहुत नजदीक रहें मुख्यमंत्रियों के भी प्रधान मंत्रियों के भी लेकिन मैं यह समझ सकता हूँ आज के दोर में जब तक व्यक्ति का निजी जीवन सुद्ध नहीं होगा तब तक सा मौझूधा प्रधान मंत्री जो चीजें उठानी हैं उनको वह तो राजने एक पॉइंटों भी से उठाते रहेंगे उठाया जाएगा यह क्या मक्सद है मैं तो इसकी फिवर में ही नहीं हूं कि हर एक पार्टी जो बनती है किसी की कमियों बेश्यों के उपर टिपनी करके बनती है बनती यह नहीं बनती है और श्राचार के वी उनके बैरिता कारोप के बनती है और फिर उस बनने के बाद ब्सुजर में से लिया जाते है कर तूप आ जा टूप आ युदय तो परिषा नहीं इंग्रике प्रभारयच्ञ इंडिया गठवंधना तो कुछ दिखता है आप लोग का रहा है हमारे हां तो दीखे ना हो कुछ है तो कुछ दीखे वह नहीं किया ताव अभी तो हम वाई ते गया रहते ही ना सुर्ज रहे उसमें तो कंग्रेस कहती है कि हमने अधिखरहन आंदोलन के खिलाफ एक नीव रखी और उसका फायदा मिला किसानों को महेश सर्मा कोई भी आयो से फायदा काई यह कुछ ना हुए नुक्सान में यहाद तक सजा काट आई दू दू साल तो अर अब फिर भी केस चल रहे हैं तो बीजेपी की सरकार है ना आप लोग तो बीजेपी की भी है बीजेपी भी तनमन माप कराएगी तो ठीक है ना तो आपको यूरिया मिल रहा है आपकी आय ठीक हो गई मिल रहा है अब मिल तो खूब रहे हैं पर मिलें तो जो पेंतालिस किलो को कट्टा उत्रे साड़े तीन सो को मिल रहो कहा मिल रहो यह कोई मिलने ना है कि क्या महौल है आपके हाँ दोजार चौदिस में जब चुना होगा जनता को देखंगे जनता को रुक डोल के लाके में अच्छा यह महंगाई बेरोजगारी जो मुद्दा उठारे भी पक्ष उसमें कुछ दम है आम जनता के मुद्दे हैं या ऐसे हवागाई यह तो हर सर सब पर भारी है अपनी वी ठीक है पहली भी ठीक ही जो आब है उठी की रहे है गलत क्या जिचा क्या है आप लोगों को चैनल पर सभी सुनने वाले भाईयों को नमस्कार है बात ऐसा है कि महंगाई तो है ही है और विकास वाली बात है तो आप गाम में घुश्टी देख लो गाम में जड में जब की कानूनन नहीं होना चाहिए दो ठेके हैं देशी भी एर इंगलिस भी किसी गली में किसी भी यहीं जा कर देख लो पानी नहीं निकलता हमारे समसान घाट जा कर देख लो कहीं कुछ नहीं है पूरे गाम में सोचाले नहीं है समसान घाटों की बुरी कि यहालत तक यह तो सरकार ने कहा कि घर घर सोचाल है सबसे ज्दा इस मोधी सरकार ने नौ साल में सचाले ही बनवाए आप करो भट्टा में सचाले नहीं है भाई साब एक भी जाय के देख लो और मुझे दिखा दो कि कहाँ हमारा कि कहीं कोई कि अस्पताल नहीं है बेरोजगारी महंगाई कोई मुद्दा यह थोड़ा हिसाब चु बोल रहे हैं मैं थोड़ा ओपन बोल रहा हूं ठीक है कि मांगाई पर कोई रोकर नहीं चाला हूं यही सवाल लोग पूछते हैं बीजय पी भी यही कहते हैं जो बावा का रहे हैं क्या कह रहे हैं जोतने यहां कैसा नहीं है मेंगाई कैसा नहीं रुखेगी ओरा केजरी वाल मुफ्त बिल दो से यूनिट वाहन फिरी लेडिजों के लिए यहां क्या कर रहा है यह तो देखो आप लोग घूम के देखो इस काम में करा क्या कहीं दस्ट पे नजर आ रहा है कुछ नहीं है कुछ रहा है कहां अरे यार किस लिए भगत जी कोई माप नहीं है अरे पूछ रहे हैं यह बता बाइसाब की क्या महल है सबसे लोग मिलते रहे और आसवासन मिलते रहे केस अब भी चल रहे हैं उनके उपर पहली बाद दूसरी बात महेंगाई सब्सक्राइब लोग परेशान है और जो चार साल की अगनी वीर योजना इधरन लेका है उसकी वज़े साथ जो यहां की रोजगार था उस पर इब्राम लगा आए तो लोग बीजेपी से इससे में परेशान है वो लोग बीजेपी को वोट नहीं करेंगे अब दूर की बात है अच्छा वीजेपी को नहीं करेंगे यह तै करेंगे किसको यह तैने यह बात की बात है अभी जो है प्रत्यासी देखके दूसरे को वोट करेंगे जो मजबूत दिखाई देगा अब देखिए राहूल गांधी के लिए कल कह दिया गया कॉंग्रेस ने कि राहूल गांधी में ठी से चुना लड़ेंगे राहूल गांधी ने भटा परसौल राजनिती के लिए उन्होंने उनको सबसे ज्यादा और बराव भूमी दी राहूल गांधी को लेकर या कॉंग्रेस को लेकर दोजार चौबिस में आप लोगता है कि कुछ करिश्मा साथ में से दो परसेंट जो लोग हैं वो कांग्रेस के संवर्थक हैं इसन का नहीं है तो जिएस्टी कलेक्शन जो है न उनका बढ़ रहा है लेकिन हमारा आमा आदमी का प्रहानि वह वह भी बढ़ रही है लकाता यहां बढ़ए जो प्रश्मा है में लुखे लिगां परी लगता है कि बीजेपी को उससे कोई नुक्सान है आम आदमी जो है कॉमन मेन उसको तो लगता है कि बीजेपी कहते हैं कि सबसे ज़्यादा वो हमारे समर्थक हैं लेकिन हमने आए बढ़ा दी है किसानों का MSP का जो सबसे ज़्यादा है लिस्ट में उसमें उन्होंने ज़्यादा दिया तो यह सब मुद्दे हैं उदर कह रहे हैं थेवाई साब की बेरोजगारी मंगाई कोई इसु नहीं है नहीं जो जिस व्यक्ति का परिवार में चार व्यक्ति हैं और उन्हों चार को रोजगार नहीं मिल रहा है उनके लिए इसु है को सकता है कोई परिवार सेटल हो उसका मुद्द ना हो रही बात MSP की बढ़ी है यह बास सही है लेकिन खेती में लागात कितनी बढ़ी है वो नहीं सहां समसे यह तो करें कि बीज़ेपीने 10 साल में कुछ नहीं किया नौ सल में और बाकी सरकारों से बेहतर किया लोग उलटा कहते हैं भासनों में कहते हैं परिवार भादी है ब्रश्ट अचारी तोस्टी करण वाला है बैसा ठीक है रहा है है यह लेकिन जो आपने पर जो भी बोल रहे हैं कि हम गाम में रासन बाट रहे हैं सबसु पहले तो यह बंद होनों चाहिए क्योंकि आदमी की सोच ही होगी कि कहा जब मैं खाने कोई मिल जाएगा तो हम पिर कमानी क्यों जांगे सबसे बड़ा बेरोजगारी को कारण तो ही हुआ है ठीक है यह आप इस तरह के बहुत कम चलेंगे वह जाएदे चलेंगी जैब मोधी जैब मोधी बिल्कुल से हमारे गांगों के अंदर मैंने मैंने दिखाया खुद यहाँ 75 कोंग्रेश के लिए समर्थक हैं बागी 25 परसेंट अधर पारटी के लिए हैं और आब यह सुनने माया के इंडिया का गठन हुआ है तो 75 परसेंट वहां इंडिया के लिए है और एंडी के लिए कितना है यह मुझे मालूम नहीं है जब चुनाओं का वक्त आएगा तो समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेश साथ लड़ेगी नहीं लड़ेगी बीएसपी मायावती ने इस इलाक